Hello guys, welcome to Current Affairs Funda. दोस्तों 26 नवंबर को IBPS PO Mains का exam कंडक्ट हुआ और यहाँ पर क्वांट का लेवल बहुत इजी था। मजाक कर रहा हूँ। आज के पेपर में गाइस IBPS PO का जो ये पेपर है यार, ऐसा लग रहा था कि क्वांट क्या दे दिया आपने। मतलब DI गाइस बहुत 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 अच्छे लेवल की, और जो बहुत अच्छे एस्पिरेंट हैं उन्होंने भी गाइस इस क्वेश्चन पेपर को बनाने में, मतलब यार आठ नंबर सात नंबर बनाने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ रही है इस पेपर में, ठीक है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि गाइस जो क्वेश्चन है वो तो आपका कैलकुलेटिव के साथ में ट्रिकी भी है, प्लस जो ऑप्शंस यहाँ पर दे रखे हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा ट्रिकी ऑप्शंस हैं। तो मतलब एक एक नंबर के क्वेश्चंस के लिए आपको अच्छी खासी कैलकुलेशन करनी पड़ी और मतलब पूरे दिमाग के जो घोड़े होते हैं ना वो सारे के सारे एक बार में खुल गए। तो देखो गाइस, ये जो पेपर है ना, मतलब ऐसी उम्मीद मैं नहीं कर रहा था, लेकिन मुझे लग रहा था कि चलो थोड़ा बहुत ड्यूरेबल आएगा, थोड़े से क्वेश्चंस बनाने वाले होंगे, लेकिन पेपर कम्प्लीटली अनएक्सपेक्टेड आया। और जितने भी लोगों ने कुछ भी जो भी क्वेश्चंस बनाए हैं, मुझे लग रहा है कि आपकी कट ऑफ क्वालिफाई ज़रूर होगी, क्योंकि गाइस ये जो सेक्शन है ये जितने भी लोगों ने मेंस का exam दिया है, अभी मैंने दो बंदों से बात की, उन्होंने खुद कहा कि सर जो भी DI था उसके अंदर अलग-अलग सेक्शंस हैं, फिर उसमें परसेंटेज कैलकुलेशन करनी है, ठीक है, फिर उनमें ऑप्शंस को भी काफ़ी मुझे इंटरप्रेट करना पड़ रहा था। तो मतलब ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग था और मतलब एक एक नंबर के लिए बहुत कैलकुलेशन, सब कुछ इसमें काफ़ी अच्छे हार्ड लेवल का यहाँ पर था। तो गाइस जितने भी एस्पिरेंट हैं जो भी पेपर देने गए हैं सभी के लिए पेपर एक जैसा टफ था। तो आप कट ऑफ की चिंता तो छोड़ दो कि क्या DI और क्वांट की यहाँ पर कट ऑफ मारी रहेगी, सिर्फ सिर्फ आपने जो भी पॉजिटिव यहाँ पर नंबर आप लेकर आओगे आपका पेपर क्वालिफाई यहाँ पर हो जाएगा। बाकी हाँ, रीजनिंग भी जैसा मैंने फीडबैक लोगों का लिया है, बट इन कंपेयर टू अगर मैं क्वांट की बात करूँ तो रीजनिंग तब भी थोड़ा सा अच्छा था, लेकिन हाँ टफ रीजनिंग भी आया था। बट जो बचाएगा लोगों को वो बचाएगा वही जनरल अवेयरनेस का सेक्शन और जो इंग्लिश वाला सेक्शन। तो एक बार आप अपने अटेम्प्ट्स बताएगा कि आपने DI में कितने अटेम्प्ट्स किए हैं और रीजनिंग में आपने कितने किए हैं। बाकी पेपर टफ देखकर टेंशन मत लो कि मेरी कट ऑफ क्लियर नहीं होगी। गाइस कई बार ऐसा होता है कट ऑफ बिल्कुल बिल्कुल एक एक डेढ़ डेढ़ नंबर तक जाती है। इवन कट ऑफ को आप भूल जाओ आज के पेपर के हिसाब से, ठीक है। आप सिर्फ ये देखो कि बाकी सेक्शन जो है वो उसमें आप कितने नंबर ला रहे हो, ठीक है। तो एक बार इसका जब रिजल्ट आएगा तभी पूरी सिचुएशन क्लियर होगी कि कैसा क्या फॉर्मेट रहा था। बट हाँ, टू बी ऑनेस्ट पेपर बहुत लेंथी, बहुत टफ और बहुत ट्रिकी, ये मैं तीनों रेट यहाँ पर कर दूंगा क्योंकि आज के पेपर में इसी फॉर्मेट में चीज़ें हमें देखने को मिली है, ठीक है। और आप सिर्फ और सिर्फ अब आगे फर्दर इंटरव्यू की तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि इस एक सेक्शन की वजह से ही मैं सोचना कि मैं बाहर हो जाऊंगा, ये हालत सभी के साथ में हो रही है। तो अब आगे अगर जिन जिन को मौका मिलेगा तो फिर टाइम कम रहेगा, ठीक है। बाकी के जो भी एग्जाम्स हैं उसको भी अच्छे से करते रहना और एक बार जब रिजल्ट अनाउंस होगा then we will discuss कि क्या सीन यहाँ पर रहा है। बट हाँ, पेपर गाइस दमदार, सुपर दमदार कहूँगा। Thank you guys.